हेलो गाइस अभी अभी मॉर्निंग डॉक्टरिंग सेशंस खत्म करके मैं लौट रहा हूँ। अभी लास्ट सेशन मेरा जहाँ पे था, उन पेट पेरेंट ने बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल मुझे पूछा। एक्चुअली इतने सालों में पहली बार मुझे किसी ने ये सवाल पूछा है। वो जानना चाहते हैं ओबीडियंस ट्रेनिंग का इस्तेमाल वो कब और कैसे कर सकते हैं, उसी के बारे में मैं आपसे बात करना चाहता हूँ। लेकिन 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 गाड़ी चलाते समय मोबाइल फोन का इस्तेमाल करना सेहत के लिए हानिकारक है, इसीलिए गाड़ी साइड में पार्क करके अभी लौटता हूँ। Okay, I am back. Obedience training, ये दो वर्ड और दोनों का अपना अपना एक इंपॉर्टेंस है। जब भी हम ओबीडियंस यानी कि आज्ञा की बात करते हैं, हमें लगता है हम डॉग को ओबीडियंस ट्रेनिंग सिखा के उसको हमारा 100% आज्ञाकारी बनाएंगे। हम जब चाहे जैसे चाहेंगे 24/7 हम उसको हमारे कंट्रोल में कर पाएंगे। लेकिन ओबीडियंस ट्रेनिंग का मतलब कंट्रोल करना नहीं होता है, तो डॉग के साथ कम्युनिकेट करना होता है। अब आप किसी से कम्युनिकेट करते हो तो आप क्या करते हो? आप बॉडी लैंग्वेज और वॉइस मॉड्यूलेशन इसका भरपूर इस्तेमाल करते हो। वही तो आपको करना है, डॉग के साथ कम्युनिकेट करना है ताकि आप उसके साथ अच्छी जिंदगी बिता पाओ। अगर आपने नोटिस किया रहेगा तो जनरली हम डॉग को क्या नहीं करना है ये सबसे पहले बताते हैं, लेकिन उससे पहले क्या करना है ये उसको सिखाते नहीं। फॉर एग्जाम्पल, अगर डॉग आपके ऊपर जंप कर रहा है तो हम चिल्लाते रहते हैं don't jump, don't jump, don't jump, लेकिन उसको सिखाते नहीं है how to sit. सो अगर आपने डॉग को सीट सिखाया तो उसको समझ में आ जाता है कि वो आपके पास आके बैठा तो आप आपकी तरफ से उसे रिवॉर्ड मिलेंगे, उसको ट्रीट्स मिलेगा, प्यार मिलेगा, अफेक्शन मिलेगा। और अगर वो आपके ऊपर जंप करता है तो उसको रिवॉर्ड नहीं मिलेंगे, हो सकता है शायद पनिशमेंट मिले। तो बट ऑब्वियस डॉग का वो अनवांटेड बिहेवियर करना बंद हो जाएगा ग्रेजुअली और वो आपके पास आके बैठना सीखेगा। तो अगर डॉग को हमने सिट सिखा दिया तो उसको डाउन सिखाने की क्या जरूरत है? वैसे भी डॉग तो एक जगह बैठ ही रहा है, वो जंप नहीं कर रहा है। But there is a slight difference between sit and down command. जब डॉग को टेम्पररी या कुछ सेकंड्स के लिए, कुछ मिनट के लिए एक जगह पे बैठना होता है तो हम यूजुअली सीट ये कमांड का इस्तेमाल करते हैं। लेकिन जब डॉग को थोड़ा लॉन्गर समय के लिए एक जगह पे बैठे रहना है तो हम डाउन यानी कि उसके रिलैक्सिंग पोजीशन का इस्तेमाल करते हैं, वो कमांड हम उसको देते हैं। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर आप टीवी देख रहे हो तो आप आपके डॉग को सीट नहीं, आप आपके डॉग को डाउन कमांड दोगे ताकि 15-20 मिनट या मे बी एक आधा घंटा वो उसी पोजीशन में आराम से आपके साथ बैठ सके और आप आपका टीवी शो एंजॉय कर सको।
ठीक है, हमने डॉग को सीट और डाउन सिखा दिया, लेकिन उसको स्टैंड ये कमांड सिखाने की क्या ज़रूरत है? तो देखिए, जैसे कभी मान लेते हैं कि हम डॉग को वॉक के लिए बाहर लेके जाते हैं, ठीक है, और रास्ते में हमें हमारे दोस्त जान पहचान वाले मिलते हैं, एक दो पाँच मिनट के लिए हम हाँ हेलो करते हैं, उस समय डॉग क्या करता है? उसके लिए तो कुछ करने के लिए होता नहीं, तो वो सीट या डाउन पोजीशन के लिए चला जाएगा, क्योंकि अभी जंपिंग या अदर बिहेवियर तो हमने उसका डिस्करेज किया हुआ है। लेकिन रोड पे गंदगी रहती है, बारिश के टाइम पे रोड गीला रहता है, तो डॉग पूरा खराब हो सकता है। उस समय आप स्टैंड ये कमांड का इस्तेमाल कर सकते हो ताकि आपका डॉग सीट और डाउन होके गीला ना हो या उसको धूल मिट्टी ना लगे। अब बारी आती है स्टे इस कमांड की। अब कैसे होता है कि बहुत बार हम डॉग वॉक करने के लिए लेके जाते हैं बाहर और घर से फ़ोन आता है, आते आते ब्रेड लेके आओ या सब्जी लेके आओ। फिर हमें करना क्या होता है, हमें शॉप के अंदर जाना होता है, लेकिन शॉप में डॉग्स तो अलाउड नहीं है, तो हम स्टे का इस्तेमाल तब कर सकते हैं। डॉग को शॉप के बाहर स्टे कमांड दे के हम अंदर जाके जो भी हमें सब्जी वगैरह लेनी है वो ले सकते हैं, लेकिन डॉग को कितनी देर हम स्टे कमांड पे रख सकते हैं उसके भी कुछ लिमिटेशंस है। मेरे ख्याल से not more than ten to fifteen minute dog should not be in a stay command. हम जल्द से जल्द उसको रिलीव करना चाहिए। स्टे का इस्तेमाल एक दूसरे तरीके से भी किया जा सकता है। सपोज डॉग हमसे कहीं डिस्टेंस पे है और हमें लगता है कि बाबा उसकी लाइफ डेंजर में आ सकती है या आपकी सोशल लायबिलिटी बढ़ सकती है, तब आप डॉग को स्टे कमांड दूर से दे सकते हो ताकि आपको एक अवधि मिले, आप उसके पास जाके उसका फिजिकल कंट्रोल ले सके और उसको उसके लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन से या आपकी सोशल लायबिलिटी बढ़ने से पहले उसको रोक सके। दूसरा इस्तेमाल स्टे का कब हो सकता है, जब आप अब हैं डॉग को पेशेंस सिखाना होता है। कभी-कभी होता है कि डॉग बहुत इम्पेशेंट हो जाता है, बहुत फूडी डॉग रहता है, तो फूड का आवाज़, बाउल का आवाज़ देख के बहुत इम्पेशेंट होता है, फिर वो आपके पीछे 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 आना शुरू कर सकता है। तब आप डॉग को स्टे कमांड दे सकते हो, फिर आप, आप किचन में जा सकते हो, उसका फूड प्रिपेयर करा सकते हो और बाद में उसका जो भी फीडिंग प्लेस रहेगा वहाँ पे आके आप उसको फीडिंग बाउल सर्व कर सकते हो। सो इस तरह के स्टे के लीव it ये और एक बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है जो हमने हमारे डॉग को ज़रूर सिखाना चाहिए। जब भी कोई अनवांटेड चीज़ डॉग ले लेता है तो वो लेने से पहले या लेने के बाद आप इस कमांड का इस्तेमाल कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, टेबल पे हमारे काम की कुछ इंपॉर्टेंट फाइल्स पड़ी रहेगी and if our dog has that habit to tear off papers, तो आप लीव it command का इस्तेमाल कर सकते हो। या हो सकता है कि हमारे पास गेस्ट आए, उनके लिए हमने चाय या स्नैक्स टेबल पे रखा हो और हमारा डॉग लेने की कोशिश करे या उसको सूंघने की कोशिश करे, तो आप लीव it command का इस्तेमाल कर सकते हो। वैसे ही आउटडोर में हम जब डॉग को वॉक ले के लिए लेके जाते हैं या हम उसके साथ ऑफ लीश कभी खेलते हैं तो वहाँ पे कचरा पड़ा रहेगा या कुछ ऐसी टॉक्सिक चीज़ें हो सकती है डॉग के लिए जो वो निगल सकता है, तब आप लीव it ये कमांड का इस्तेमाल कर सकते हो।
लूज लीश वॉक या हिल कमांड ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे हम हमारे डॉग को सिखाते हैं विथ लीश पब्लिक प्रीमाइसेस में हमारे साथ चले, हमें बिना खींचे। अब देखिए, हम डॉग को वॉक के लिए लेके जाते हैं, लेकिन कंटिन्यूअस किसी वजह से डॉग अगर हमें खींचता रहता है तो हमारा हाथ दर्द करेगा और हम धीरे धीरे डॉग का एक्सरसाइज वॉक कम करते जाएँगे। Because of lack of exercise dog के अंदर बहुत सारे बिहेवियरल इश्यूज डेवलप हो सकते हैं। तो एक problem will lead you towards many problem. इसीलिए ये कमांड सिखाना डॉग को बहुत ज़रूरी है, जहाँ पे हम डॉग को ये समझाने की कोशिश करते हैं कि मेरा तुम्हारे साथ वॉक एंजॉयबल होगा, एट द सेम टाइम अगर तुम मुझे बिना खींचे मेरे साथ चलोगे तो तुम्हारा वॉक मेरे साथ एंजॉयबल होगा, तुम दुनिया को ज़्यादा अच्छे तरीके से एक्सप्लोर कर सकते हो, अलग अलग सरफेस, अलग अलग स्मेल्स तुम ले सकते हो and you can your enjoy your life along with us. अब हम बात करते हैं ओबीडियंस ट्रेनिंग की आखिरी कमांड और सबसे ज्यादा एंजॉयबल कमांड की, कम। कम कमांड सिखाते समय हम डॉग को 100% पॉजिटिव एक्सपीरियंस देते हैं, सो that dog के लिए coming to you is like a party, is like a celebration, is like having a good time, fun time with you always, always. Not a single time dog will have a negative experience after coming to you. ये कमांड बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि ये आपका और आपके डॉग का बॉन्ड कैसा है इसके बारे में दुनिया को बताती है। ये कमांड आप तब यूज़ कर सकते हैं जब आप कभी भी किसी भी रीज़न के लिए डॉग को आपके पास बुलाना चाहते हो। सो सपोज आपको लीश डॉग को बांधनी है एंड आपका डॉग कहीं दूर है तो आप उसको आपके पास बुला सकते हो रादर देन फाइंडिंग हिम कहाँ है कहाँ है कहाँ है, राइट। या सपोज आपका घर रोड साइड पे है तो और गेट खुला है, डॉग घर के बाहर रोड पे चला गया, it's unsafe place for a dog, तो आप डॉग को घर के अंदर वापस बुलाने के लिए भी कम कमांड का इस्तेमाल कर सकते हो। Come command is like be with me always, whenever, whenever I need you. That's it. I really hope this video clip will help many pet parents in bringing positive change in their and their pets' life. Thank you.